पानी का मठका, हंडा, भले तुम्हारे घर में नल से पानी आ रहा हो, आरो का पानी आ रहा हो, तुमने आरो लगा रखा हो, पर उसके नीचे छोटा सा हंडा, मठका, कुछ भी, छोटा सा घडा, कुछ भी रखना जरूर चाहिए। रसोई घर में भले इत्ता बड़ा हंडा रखो, मठका रखो, घडा रखो, कलस रखो, पर रखना जरूर चाहिए। क्यों उसमें पित्रों का इस्थान होता है, तो घर में, रसोई घर में, कभी परिवार में किच-किच नहीं होती, कलेश नहीं होता, अगर हंडा भरा हुआ ह हंडा खाली होते होते, जब सुभा के समय पर पानी थोड़ा रह जाता है, उस घर में, जहां हंडा आदे से जादा खाली हो जाता है, सास्त्र करता है, बविश्व पुनान करती है, जहां पानी का हंडा आदे से जादा खाली हो गया, समझ लेना, दूसरे दिन, रसोई घर म कलेश जरूर होगा यह पक्का इसलिए हंडे की सीमित्ता देखी जाती है मटके को, हंडे को, कलश को आदे से जादा भर कर रखा होना चाहिए भले आदे तक भरा रहे पर आदे से नीचे नहीं उस गर में कलेश अपनी रकम तुड़वा तुड़वा के बहु को सोने की रकम चड़वा दी खुद ने अच्छी साड़ी नी पेनी दद्द सजार का सूट चड़ा दिया चुन्नी बेस डबा दिया तैयार होने का चपल दी नापकी चूड़ी का नाप मंगवाया इत्ता प्रेम और घर पे आके जगदंबा हो गई कारण क्या है इत्ता कलेश कहा से आ गया जब तुमने पसंद करी तुमने देखी लड़की वालों ने यहां देखा लड़की वालों ने महां देखा जब एक दूसरे को देखके सपात हुई है संबंद हुआ रात रा भर बात चली फिर फिर क्या हो गया यहां तो रोज फोन लगाती थी मम्मी यह वाली साड़ी तयार कर लो हाँ बेटा कर ले ऐसी ऐसी बात सासुर बहु में चले चुडी का ना भेज दीजे चोली का ना भेज देना और मैंने डबा वाल पतियार कर लिया अज्यू वीडियो काल में दिखा देखे यही है चपल वी लिये यह वी लिया चोटी वी घजरा वी लिया दुन्या का समान लिया सादी खुरी ने दो तीन लाख does में खर्च कर लिया मिमानों को जब इत्ता खर्च करा, इत्ती जोड़दार बात चीत थी, फिर आखे दी, साल दो साल में ऐसा क्या हो जाए, कि ये जगदंबानी ये कात्या ही नहीं हो जाए, कारण क्या है, कारण तो ढूंड़ो, अरे बोलो तो सही है की नहीं है, कारण तो ढूंड़ो, कि कारण क्या ऐसा कि क्या कारण हो गया अब दोस्ट दे नहीं कि माने सिखा दिया होगा और वो दोस्ट दे तुम तो अपनी मा के ही हो हमारी तो सुनो ही नहीं अब वो इधर दोस्ट वो उधर दोस्ट दे ये दोस्ट देने से कुछ नहीं हो अपने करमों का दोस्ट देखो जरूर जहां कर देखना कि सुवेरे सुवेरे कहीं हंडा खाली तो नहीं मिल रहा है फूरा नीचे तक तो नहीं चले गए आदे से नीचे तो नहीं हो गया मतलब घर में दूसरे दिन क्लेश तो हो नहीं है भले कुटोरी के चकरमा, पानी के चकरमा रसोई घर के चकर में रोटी के चकर में चाय दिन भर में कभी भी होगा पर 24 गंटे में क्लेश होगा उपक्का थोड़ा भरा क्यों भर कर रखा जाता है मटका क्यों भर कर रखते है हंडा क्यों कहा जाता है कि जिस समय बास्तु पूजन होता पितरों के लिए पूजन करी जाती है, तो हंडा भर आ जाता है, नया पोरा मठका, नया हंडा, वास्तु पूजन में भर आ जाता है, क्यों? और जब पंडिजी सिर्फ मंगवाते हैं, नारी भर से भर कर लाती है, ग्रह प्रवेश होता है, भरा हुआ मठका, खाली नहीं, भर और जब भरवाते हैं, तो इतना भरवाते हैं, उसका पानी उंडेलना चाहिए, बास्तु पूजन का नियम है, जिस समय मठके को भर कर लेकर आते हैं घर के अंदर, कलस भर कर लेकर आते हैं, बास्तु प्रवेश करते हैं, ग्रह प्रवेश करते हैं, तो मठका इतना भरा ज जोब साथां को व्हीổi मुझना में यह सी का रहे है भविश्पुरण क्या रहे हैं नहीं क्या करें कि पानि भरा हुए जब पमें चलता जरुड़ प्रवेश्ट करें तो बहगवां से यही प्रहतना रहती है कि लच्छमी एसी जलकती रहे इतनी कृपा कर पर लोग पंडी जी भी कह दिया अच्छे कपड़े पेनी विचारी ने पिन मिन लगाई हो बड़ियो जो अर्दा पल्लू मल्लू लिये तो अब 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 भर के तैयार करके टेंटिंग पेंटिंग कर अब बार चे पानी अब इसका एंकार इतना जलके तो कल स्काट जलके अब जो जलकना है वो तो जलकाई ने जुम का जलका जलकाई आप में पन्यो का जो सब्टाइब एंटाइब है झाल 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 सब! सब्टाइब झाल सब्टाइब झाल सब्सक्ला झाल